दोस्तों आईपीएल दो हज़ार तेईस में आज के दिन टोटल दो मैच खेले गए थे, जहां पर पहला मैच लखनऊ गुजरात और दूसरा मैच राजस्थान हैदराबाद के बीच खेला गया था। और इन दोनों मैचों के खत्म होने के बाद आईपीएल के पॉइंट टेबल में जबरदस्त बदलाव देखने को मिला। तो आज के इस वीडियो में हम आपको आईपीएल दो हज़ार तेईस का नया पॉइंट टेबल बताएंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि यहां पर से किस टीम को प्लेऑफ में जाने के लिए कम से कम कितना मैच जीतना पड़ेगा, पर्पल कैप ऑरेंज कैप किसके पास है। तो ये वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप आईपीएल के किसी भी मैच का हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ प्रेडिक्शन जानना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम वीडियो में आगे बढ़ते और आईपीएल दो हज़ार तेईस का नया पॉइंट टेबल बता देते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि आईपीएल में आज खेले गए पहले मैच में गुजरात टाइटंस की टीम ने लखनऊ सुपर जायंट को हरा दिया। वहीं दूसरे मैच में राजस्थान रॉयल्स और हैदराबाद का मैच खत्म हो चुका है और इन दोनों मैचों के खत्म होने के बाद आईपीएल के पॉइंट टेबल के समीकरण में काफी बड़ा बदलाव देखने को मिला।
तो पॉइंट टेबल में दसवें स्थान पे है डेविड वार्नर की कप्तानी वाली यानी कि दिल्ली कैपिटल्स की टीम और दिल्ली कैपिटल्स ने अभी तक टोटल दस मैच खेले, जिसमें से चार मैचों में दिल्ली कैपिटल्स को जीत मिली और छह मैच में दिल्ली कैपिटल्स को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से दिल्ली कैपिटल्स टोटल दस में से चार मैच जीत करके और छह मैच हार करके आठ अंकों के साथ पॉइंट टेबल में सबसे नीचे है और दिल्ली कैपिटल्स का net run rate minus zero दशमलव पांच दो नौ और यहां पर से दिल्ली कैपिटल्स को प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए चार में से सभी चार मैच जीतने पड़ेंगे, उसके बाद ही दिल्ली कैपिटल्स की टीम प्ले ऑफ में जा पाएगी। इसके बाद पॉइंट टेबल में नौवें स्थान पे है आज के मैच की विनर और एडन मार्करम की कप्तानी वाली यानी कि सनराइजर्स हैदराबाद की टीम और एसआरएच की टीम ने अभी तक टोटल दस मैच खेले, जिसमें से चार मैचों में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम को जीत मिली और छह मैचों में एसआरएच को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से सनराइजर्स हैदराबाद टोटल दस में से चार मैच जीत करके और छह मैच हार करके आठ अंकों के साथ पॉइंट टेबल में नौवें स्थान पे है और सनराइजर्स हैदराबाद का net run rate minus zero दशमलव पांच जीरो जीरो है और एसआरएच को यहां पर से प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए चार में से सभी चार मैच जीतने पड़ेंगे। और आज वाले मैच में हैदराबाद ने राजस्थान को उसी के घर में हरा दिया। इसके बाद पॉइंट टेबल में आठवें स्थान पे है दो बार की चैंपियन और नीतीश राणा की कप्तानी वाली यानी कि कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम और कोलकाता की टीम ने अभी तक इस सीजन में टोटल दस मैच खेले, जिसमें से चार मैचों में कोलकाता नाइट राइडर्स को जीत मिली और छह मैचों में कोलकाता की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से कोलकाता नाइट राइडर्स टोटल दस में से चार मैच जीत करके आठ अंकों के साथ पॉइंट टेबल में आठवें स्थान पे है और कोलकाता का net run rate minus zero दशमलव एक जीरो तीन है और कोलकाता की टीम को यहां पर से प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए चार में से सभी चारों मैच जीतने पड़ेंगे, उसके बाद ही कोलकाता की टीम प्लेऑफ में जा पाएगी। इसके बाद पॉइंट टेबल में सातवें स्थान पे है पंजाब किंग्स की टीम और पंजाब की टीम ने अभी तक टोटल दस मैच खेले, जिसमें से पांच मैच में पंजाब किंग्स को जीत मिली और पांच मैच में पंजाब किंग्स को हार का सामना करना पड़ा।
तो इस वजह से पंजाब किंग्स की टीम टोटल दस में से पांच मैच जीत करके और पांच मैच हार करके पॉइंट टेबल में सातवें स्थान पे और पंजाब किंग्स का net run rate minus zero दशमलव चार सात दो है और पंजाब की टीम को यहां पर से प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए चार में से कम से कम तीन मैच जीतना पड़ेगा और पंजाब के फिलहाल दस अंक है। इसके बाद पॉइंट टेबल में छठवें स्थान पे है पांच बार की चैंपियन और रोहित शर्मा की कप्तानी वाली यानी कि मुंबई इंडियंस की टीम और मुंबई की टीम ने अभी तक टोटल दस मैच खेले, जिसमें से पांच मैच में मुंबई इंडियंस को जीत मिली और पांच मैचों में मुंबई इंडियंस की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से मुंबई की टीम टोटल दस में से पांच मैच जीत करके और पांच मैच हार करके दस अंकों के साथ पॉइंट टेबल में छठवें स्थान पे है और मुंबई इंडियंस का net run rate minus zero दशमलव चार पांच चार है और यहां पर से मुंबई इंडियंस को प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए चार में से कम से कम तीन मैच जीतना पड़ेगा, उसके बाद ही मुंबई इंडियंस की टीम प्लेऑफ में जा पाएगी।
इसके बाद पॉइंट टेबल में पांचवें स्थान पे है आईपीएल इतिहास की सबसे मोस्ट पॉपुलर टीम और फाफ डु प्लेसिस की कप्तानी वाली यानी कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम और आरसीबी की टीम ने अभी तक इस सीजन में टोटल दस मैच खेले, जिसमें से पांच मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर को जीत मिली और पांच मैचों में आरसीबी टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से आरसीबी टोटल दस में से पांच मैच जीत करके और पांच मैच हार करके दस अंकों के साथ पॉइंट टेबल में पांचवें स्थान पे है और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर का net run rate minus zero दशमलव दो जीरो नौ है और आरसीबी टीम को यहां पर से प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए चार में से कम से कम तीन मैच जीतना पड़ेगा, उसके बाद ही रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर प्लेऑफ में जा पाएगी। तो आरसीबी के आने वाले सभी मैच बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे।
इसके बाद पॉइंट टेबल में चौथे स्थान पे है आईपीएल इतिहास की पहली चैंपियन और संजू सैमसन की कप्तानी वाली यानी कि आज के मैच की हारने वाली टीम राजस्थान रॉयल्स की टीम और राजस्थान की टीम ने अभी तक टोटल ग्यारह मैच खेले, जिसमें से सिर्फ पांच मैचों में राजस्थान को जीत मिली और छह मैच में राजस्थान रॉयल्स को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से राजस्थान रॉयल्स टोटल ग्यारह में से पांच मैच जीत करके दस अंकों के साथ पॉइंट टेबल में चौथे स्थान पे है और राजस्थान रॉयल्स का net run rate plus zero दशमलव चार जीरो जीरो है और राजस्थान की टीम को यहां पर से प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए तीन में से सभी तीन मैच जीतने पड़ेंगे, उसके बाद ही राजस्थान की टीम प्लेऑफ में जा पाएगी। और आज वाले मैच में राजस्थान बड़ा उलटफेर का शिकार हो गई और सनराइजर्स हैदराबाद के हाथों हार गई। इसके बाद पॉइंट टेबल में तीसरे स्थान पे है
आज के मैच की हारने वाली टीम यानी कि लखनऊ सुपर जायंट की टीम, और लखनऊ की टीम ने अभी तक टोटल ग्यारह मैच खेले, जिसमें से पांच मैच में लखनऊ सुपर जायंट को जीत मिली, एक मैच लखनऊ का रद्द हो गया और यहाँ पे पांच मैचों में लखनऊ सुपर जायंट को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से लखनऊ सुपर जायंट टोटल ग्यारह में से पांच मैच जीत करके और एक मैच रद्द खेल करके ग्यारह अंकों के साथ पॉइंट टेबल में तीसरे स्थान पे और लखनऊ सुपर जायंट का net run rate plus zero दशमलव दो नौ चार और यहाँ पर से लखनऊ सुपर जायंट को प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए तीन में से सभी तीन मैच जीतने पड़ेंगे, उसके बाद ही लखनऊ सुपर जायंट प्लेऑफ में जा पाएगी। तो लखनऊ के आने वाले सभी मैच बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। इसके बाद पॉइंट टेबल में दूसरे स्थान पे है चार बार की चैंपियन और महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी वाली यानी कि चेन्नई सुपर किंग्स की टीम, और चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने अभी तक टोटल ग्यारह मैच खेले, जिसमें से छह मैच में चेन्नई सुपर किंग्स को जीत मिली, एक मैच चेन्नई सुपर किंग्स का रद्द हो गया, वहीं चेन्नई को चार मैचों में हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से चेन्नई सुपर किंग्स टोटल ग्यारह में से छह मैच जीत करके और एक मैच रद्द खेल करके तेरह अंकों के साथ पॉइंट टेबल में दूसरे स्थान पे है और चेन्नई सुपर किंग्स का net run rate plus zero दशमलव चार जीरो नौ है और चेन्नई की टीम को यहां पर से प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए तीन में से कम से कम दो मैचों को जीतना पड़ेगा, उसके बाद ही चेन्नई सुपर किंग्स की टीम प्ले ऑफ में जा पाएगी। इसके बाद पॉइंट टेबल टॉपर के बारे में बात करें तो यहाँ पे है डिफेंडिंग चैंपियन और आज के मैच की विनर यानी कि हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली गुजरात टाइटंस की टीम, और गुजरात की टीम ने अभी तक टोटल ग्यारह मैच खेले, जिसमें से आठ मैच में गुजरात टाइटंस को जीत मिली और तीन मैचों में गुजरात टाइटंस को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से गुजरात टाइटंस टोटल ग्यारह में से आठ मैच जीत करके सोलह अंकों के साथ पॉइंट टेबल में सबसे टॉप यानी कि शिखर पे है और गुजरात टाइटंस का net run rate plus zero दशमलव नौ पांच एक है और यहां पर से गुजरात टाइटंस की टीम ऑलमोस्ट प्लेऑफ में जा चुकी है, क्योंकि गुजरात टाइटंस के सोलह अंक बन चुके हैं। लेकिन गुजरात को अगर प्लेऑफ में क्यों लगवाना है तो इनको एक और मैच जीतना पड़ेगा। तो आपके हिसाब से इस साल कौन कौन सी चार टीमें प्लेऑफ में जाएगी, चारों टीमों का नाम कमेंट में जोड़ बताएं। तो अब बात करते हैं पर्पल कैप ऑरेंज कैप के बारे में। तो orange cap Faf du Plessis के पास है, जो कि दस मैचों में पांच सौ ग्यारह रन बना चुके हैं। सेकेंड पे है डेवॉन कॉनवे, जो कि ग्यारह मैचों में चार सौ अंठावन रन बना चुके हैं। वहीं थर्ड पे है यशस्वी जायसवाल, जो कि ग्यारह मैच में चार सौ बयालीस रन बना चुके हैं। हालांकि ये सभी को ओवरटेक भी कर सकते हैं। और इसके बाद पर्पल कैप मोहम्मद शमी के पास है, जो कि ग्यारह मैच में उन्नीस विकेट चटका चुके हैं। सेकेंड पे है राशिद खान, जो कि ग्यारह मैच में उन्नीस विकेट ले चुके हैं। वहीं थर्ड पे है तुषार देशपांडे, वो भी ग्यारह मैच में उन्नीस विकेट ले चुके हैं। और इसके बाद सिक्सर किंग है फाफ डु प्लेसिस, जो कि दस मैचों में उनतीस छक्का मार चुके हैं और बाउंड्री किंग है यशस्वी जायसवाल जो कि ग्यारह मैचों में संतावन से ज्यादा चौका मार चुके हैं। तो ये था आईपीएल में आज का नया point table. Purple cap orange cap से जुड़ी सभी जानकारी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।